पहले स्टैटिक मेथड में हम करेंगे राउंड रॉबिन मेथड, ठीक है, जो हम ऑलरेडी पढ़ चुके, मैं क्विकली रिवाइज कर लेता हूँ। राउंड रॉबिन जो है वो इक्वली सारे सर्वर पे ट्रैफिक डिस्ट्रीब्यूट करके देंगे। ये डिफ़ॉल्ट मेथड होता है और कॉमनली यूज मेथड होता है। और अगर आपके सारे सर्वर एक जैसे हो, processor, CPU, RAM and memory similar capacity के हो, तो ये बेस्ट ऑप्शन है इसको यूज़ करने के लिए। और ज़्यादातर आप यही मेथड देखोगे क्योंकि नॉर्मली जो कंपनीज के सर्वर होते हैं वो एक जैसे होते हैं, तो सब भी इक्वली डिवाइड होगा। तो जाते हैं जो हमारी टोपोलॉजी है वो ऑलरेडी हमने कॉन्फ़िगर की है, तीन सर्वर हैं, ठीक है, और बाहर से इस पर रिक्वेस्ट सेंड करेंगे। तो जाते हैं लोड बैलेंसर पे, सबसे पहले यहाँ नोड्स पे, तो हमारे पास बैकएंड में तीन सर्वर है और इसके एक पूल हमने बनाया है H T T P, S S H और एफ टी पी। तो देख लेते हैं एच टी टी पी को। एच टी टी पी के तीन मेंबर हैं, सर्वर वन एज ए एटी और सर्वर टू और एज ए सर्वर थ्री, तीनों की ये आई पीज़ हैं, ठीक है। और अगर स्टेटिस्टिक्स पे जाते हैं तो इसको क्लियर कर लेते हैं। यहाँ से मैंने कहा था सारे सेलेक्ट कर सकते हो और रीसेट कर दो। तो ट्रैफिक को मैंने रीसेट किया ताकि हम देख सके और बाय डिफ़ॉल्ट मेथड जो है वो देख लेते हैं। तो लोड बैलेंसर पे वापस जाके पूल पे और यहाँ से H T T P pool choose करके हम लोड बैलेंसिंग हमेशा पूल लेवल पे अप्लाई करते हैं, वो नोड्स लेवल पे नहीं होता, एक ही है, इस वजह से ये यहाँ पे है। तो लोड बैलेंसिंग मेथड जो अभी तक हम ये सारे कह रहे थे वो ये सारे मेथड है, round robin, ratio, least connection, observe, predictive, फिर ratio, least connection, fastest, observe, predictive, dynamic, ठीक है। तो ये सारे हम पढ़ चुके, ठीक है। मैंने कहा था बाय डिफ़ॉल्ट जो मेथड होता है वो राउंड रॉबिन है, तो ये यहाँ से राउंड रॉबिन ऑलरेडी चूज है, ठीक है, और ये तीनों सर्वर हमारे सेलेक्ट है। और स्टेटिस्टिक्स पे क्लिक करके तो कोई ट्रैफिक अभी नहीं आया है, ठीक है। तो एक छोटा सा टूल आप यूज़ कर सकते हो जिसका नाम गेट के नाम से है। ये डाउनलोड करके आप ज़्यादा ट्रैफिक सेंड कर सकते हो। मैंने वो डाउनलोड ऑलरेडी किया है, ये नाम है गेट लिख के जी I T, सही है, जी I T लिख के यहाँ git dash S C M dot com है, इस पे जाके इस यूटिलिटी को डाउनलोड कर दो, ठीक है। विंडो के लिए अलग है, अगर आपके मैक है या लिनक्स है तो उसके लिए भी कर सकते हो। ये है डाउनलोड फॉर विंडो, ये टूल डाउनलोड करके 32 विंडो है तो उसके लिए और 64 बिट ये लेटेस्ट है, तो मैंने यहाँ पे क्लिक करके इसको ऑलरेडी डाउनलोड करके और नेक्स्ट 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 करके इंस्टॉल कर दो। तो इस यूटिलिटी से आप ये फ़ायदा उठा सकते हो कि यहाँ पे ये आपने लिखना है जो आपकी वर्चुअल सर्वर आईपी है, कर्ब लिख दो dash S H T T P, अगर बाद में हम H T T P S भी करेंगे, और ये वर्चुअल आईपी है। उसके बाद ये क्वेश्चन मार्क कर दो और ये स्क्वायर ब्रैकेट स्टार्ट करके कितने रिक्वेस्ट आपने सेंड करने हैं और फिर इसको बंद कर दो। ये कमांड मैं वैसे व्हाट्सएप में भी शेयर कर लेता हूँ और ऑलरेडी नोट्स में भी है। ये आपने लिखना है। यह आपने अपनी मर्जी की वर्चुअल आईपी लिखनी है। मेरे केस में ये है, आपके केस में शायद आपने कॉन्फ़िगर किया है one ninety two one sixty eight two dot hundred, वो आईपी यहाँ पे लिख दो और कितने रिक्वेस्ट सेंड करने हैं। अच्छा, लाजमी नहीं है, वो आप ब्राउज़र में भी लिख सकते हो, लेकिन ब्राउज़र में बार बार क्लिक क्लिक क्लिक, तो इससे बेहतर है कि ये यूटिलिटी यूज़ करो गिट के नाम से। तो जाते हैं वापस यहाँ पे और यहाँ से मैं हंड्रेड रिक्वेस्ट सेंड कर लेता हूँ। चूँकि राउंड रॉबिन है तो हंड्रेड को इक्वली डिवाइड कर दो तीन सर्वर पे, तो ऑलमोस्ट कुछ थर्टी थ्री कनेक्शन बनते हैं पर मेंबर। तो रिफ्रेश करके तो आप देख सकते हो टोटल हंड्रेड कनेक्शन मैंने सेंड कर दी, उसमें थर्टी थ्री, और चूंकि हंड्रेड हंड्रेड डिलिबरेटली मैंने हंड्रेड लिख दिया क्योंकि मैंने बताया था राउंड रॉबिन का हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि हंड्रेड परसेंट सब पे डिवाइड करेंगे। अगर एक दो पैकेट ज़्यादा आ गए तो वो पहले वाले को जाएंगे, लेकिन बाद में इनको इक्वल कर देंगे। इस केस में सर्वर टू को ज़्यादा रिक्वेस्ट गई, एक रिक्वेस्ट ज़्यादा गया, लेकिन ऑलमोस्ट सिमिलर। तो ये होता है राउंड रॉबिन मेथड जो कि बाय डिफ़ॉल्ट होता है और ये उस केस में यूज़ कर सकते हो जब आपके तीनों सर्वर एक जैसे हो, हमारे तीन सर्वर एक जैसे है। तो ये था राउंड रॉबिन जो हम थ्योरेटिकली पढ़ चुके और यहाँ मैंने शो करा दिया। सेकंड स्टैटिक मेथड जो था वो रेशो था। रेशो उस सिचुएशन में हम यूज़ करते हैं जब आपके तीनों सर्वर एक जैसे ना हो। हमारे केस में तीन सर्वर मैं कह रहा हूँ, वो ज़्यादा भी हो सकते हैं रियल में। तो उस सिचुएशन में जो मैंने एग्जांपल दिया, बच्चा हो, फीमेल हो और आप हो, तो डेफिनेटली आपको तीनों को एक जैसा काम नहीं दे सकते। तो आप रेशो सेट कर सकते हो, ज़्यादा रेशो ज़्यादा काम। तो क्या करना है, हमने जाते हैं लैब पे और रेशो कहाँ पे सेट करना है, तो वापस यहाँ से लोड ट्रैफिक, बल्कि इसको पहले क्लियर करते हैं जो प्रीवियस कनेक्शन है, हंड्रेड कनेक्शन हमने सेट किए तो उसको रीसेट कर दिया, ठीक है। और मेथड चेंज करने से पहले तो जाते हैं लोकल ट्रैफिक पे, पूल पे, पूल लिस्ट, एच पे। अच्छा, ये मेथड हर एक पे अप्लाई कर सकते हो, मैंने एच पे अप्लाई कर दिया। मेंबर्स पे, और यहाँ पे आप क्लिक कर दो, सो सेकंड है रेशो, लेकिन मेंबर लिखा है, यहाँ पे रेशो नोड है। ये दो चीज़ें मैं बाद में क्लियर कराऊंगा जब हम सारे मेथड कंप्लीट कर ले। थोड़ा बहुत मैंने बता भी दिया, लेकिन ये हम करेंगे। एनीवे मैं रेशो मेंबर यूज़ कर रहा हूँ।
तो रेशो मेंबर मैंने चूज़ किया, मेथड को मैंने चेंज कर दिया जो कि स्टैटिक का सेकंड मेथड है, और अपडेट कर दिया। लेकिन सबकी रेशो अभी वन ही है। यहाँ पे लिखा है रेशो वन, वन का मतलब है सबकी एक जैसी रेशो है, ये जो आप देख रहे हो। लेकिन रेशो मैंने आपको कहा था थ्योरेटिकली कि आप अपनी हिसाब से सेट कर सकते हो, किसी को ज़्यादा काम देना है, किसी को कम काम देना है। तो मैं चाहता हूँ कि सर्वर वन के पास ज़्यादा रिक्वेस्ट जाए, तो मैंने सर्वर वन पे क्लिक किया और ये है रेशो जो मैंने आपको बताया था कि हम आगे क्लियर कराऊंगा। तो यहाँ पे मैंने लिख दिया टेन। अच्छा, यहाँ पे मैक्सिमम क्या जा सकते हो, मैंने ऑलरेडी बताया था पैंसठ हज़ार पाँच सौ पैंतीस तक सेट कर सकते हो। एनीवे मैंने टेन लिख दिया और इसको अपडेट कर दिया। अब यहाँ पे आके मेंबर्स भी दोबारा, तो आप यहाँ पे देख सकते हो अब इसकी रेशो टेन है। सर्वर टू को मैं थोड़ा सा काम देना चाहता हूँ, तो इसको मैंने दिया सपोज फाइव और अपडेट कर दिया। अच्छा, कोई भी वैल्यू सेट कर सकते हो, टेन फाइव मैं दे रहा हूँ, अब हंड्रेड और फिफ्टी भी दे सकते हो। टेन और फाइव दिया, और जो लास्ट सर्वर है इसकी वैल्यू मैंने चेंज करके टू कर दिया। और मेथड तो मैंने ऑलरेडी चेंज किया है कि रेशो के हिसाब से काम दो, राउंड रॉबिन ना करो। मेरे तीनों सर्वर में सर्वर वन जो है वो पावरफुल है, इसको ज़्यादा काम दो। सेकंड पे फीमेल है, उसको थोड़ा सा काम दो, और लास्ट में एक बच्चा है उसको उससे ज़्यादा काम दो। ये है लोड बैलेंसिंग। अब बाद में शायद ये जो मेल है, जो गोरों की फीमेल होती है ना, वो कुछ फीमेल मेल से ज़्यादा ताकतवर होती है, तो उस हिसाब से अगर ये सर्वर वन आप देख रहे हो कि यार ये मेल है, इसको ज़्यादा काम दो, लेकिन मैं भी वो उन मेल में से ना हो जो नॉर्मल मेल्स होते हैं ना, वो पावरफुल होते हैं, कुदरत ने इस तरह बनाए हैं, लेकिन फिर भी तो फिर ये मसला है, आपने तो इस हिसाब से सेट कर दिया। तो ये उसी वहाँ पे यूज़ करो जब आपको हंड्रेड परसेंट पता हो कि ये सर्वर पावरफुल है, इनको ज़्यादा काम दो, और ये ठीक है, वो तो खैर मैंने ऑलरेडी बता दिया, नहीं मैं आते हैं तो टेन फाइव टू के हिसाब से। और अब जाते हैं स्टेटिस्टिक्स पे, वो जो कि मैंने ऑलरेडी क्लियर किया था, और हंड्रेड रिक्वेस्ट सेंड करते हैं। तो आप क्या सोच रहे हैं कि क्या होगा? सबसे ज़्यादा रिक्वेस्ट जो है वो सर्वर वन के पास जाने चाहिए, सर्वर टू के पास फिर, और तो अगर हंड्रेड है तो अराउंड कुछ सिक्सटी जो जो है वो जाने चाहिए सर्वर वन के पास, और फिर कुछ ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव जाने चाहिए सर्वर टू, और लास्ट में तो देख लेते हैं, यहाँ से मैंने हंड्रेड रिक्वेस्ट दोबारा सेंड कर दिए।
और यहाँ रिफ्रेश करके देख लेते हैं। तो आप देख सकते हो हंड्रेड रिक्वेस्ट आ गए, उनमें से 58 कनेक्शन सर्वर वन को मिले, 30 कनेक्शन सर्वर टू को और 12 कनेक्शन उस बच्चे को मिले जो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे। इससे थोड़ी देर पहले जब मैंने सेंड किए सबको इक्वल दे रहे थे क्योंकि वो राउंड रॉबिन मेथड था स्टैटिक, ठीक है। और जो ये मेथड है ये हमने आ, कौन सा किया, रेशो किया और हर सर्वर की रेशो सेट की। ये मसला है, याद रखना। यहाँ पे पूल पे जाके और एच टी टी पी पूल पे जाके मेंबर यहाँ पे मैंने इसको चेंज करके रेशो किया है कि मेंबर के हिसाब से सबकी जो रेशो हो वो रेशो टेन है, फाइव है एंड टू है, ठीक है। तो उस हिसाब से इनको काम दे रहे हैं। ये थे स्टैटिकली दो मेथड, ठीक है। तो मैं क्या कर लेता हूँ, दोबारा इसको राउंड रॉबिन कर लेता हूँ अपडेट करके, और जो ये रेशो है उसको दोबारा ए वन वन कर लेते हैं क्योंकि आगे हम ओवरलैप करेंगे। तो अगर रेशो आपकी ज़्यादा हो तो उसको तो वैसे भी ज़्यादा काम मिलेगा। तो मैंने इसको चेंज कर दिया, सर्वर वन की भी दोबारा वन कर दिया और सर्वर टू की भी वन जो कि डिफ़ॉल्ट वैल्यू है और अपडेट कर दिया। और इसी तरह मेंबर्स पे जाके अगेन जो थर्ड मेंबर है ये दोनों वन हो गए, तो सर्वर वन की भी यहाँ से रेशो वन कर दिया, ठीक है। तो सर्वर भी बैक कर दिए मेंबर्स और वहाँ से राउंड रॉबिन दोबारा कॉन्फ़िगर कर दिया। ये थे स्टैटिकली दो मेथड, ठीक है।